अब अलग-अलग राशियों के हिसाब से समझते हैं कि किन-किन राशियों पर मोटापे का क्या असर पड़ता है, कौन सी राशियाँ मोटी होती हैं और कौन सी राशियाँ दुबली हो जाती हैं। ये जो अग्नि की राशियाँ हैं, अग्नि की तीन राशियाँ हैं, मेष, सिंह और धनु। ज्यादातर जो अग्नि राशि के लोग हैं ये आम तौर पर मोटे नहीं होते। अग्नि राशियों के लोग आपको मोटे कम दिखाई देंगे और इनका मोटापा अगर बढ़ता भी है, वैसे तो बढ़ता नहीं है, लेकिन अगर बढ़ता है तो 40 के बाद बढ़ता है। ऐसा देखा गया है कि 40 के बाद कभी-कभी मेष, सिंह और धनु वाले मोटे हो जाते हैं, लेकिन अमूमन उम्र के 40 साल तक ये मोटे नहीं होते। पृथ्वी राशियाँ जो हैं यानी वृष, कन्या और मकर, या तो ये शुरू से मोटे होते हैं या तो ये कभी मोटे नहीं होते। वृष, कन्या और मकर राशि के जो लोग हैं इनके अंदर या तो बचपन से ही मोटापा होगा, बचपन से ही इनके अंदर मोटेपन की टेंडेंसी होगी, और या ये आगे चल करके मेहनत करते हैं और मेहनत करने की वजह से ये मोटे नहीं होते। लेकिन अगर वृष, कन्या और मकर वाले मोटे हो गए तो ये और बीमारियों का कारण बन जाता है। यानी वृष, कन्या और मकर राशि में मोटापा खतरनाक होता है। ये मोटापे की वजह से बहुत सारी अन्य बीमारियों के शिकार हो जाते हैं। अगर आपकी राशि वृष, कन्या या मकर है और अगर आप मोटे हो रहे हैं तो सावधान हो जाइए, आपको मोटापा आगे परेशान कर सकता है। जो वायु तत्व की राशियों के लोग हैं, मिथुन, तुला और कुंभ, इन तीन राशियों के लोग ज्यादातर मोटे नहीं होते। मिथुन, तुला और कुंभ राशि वाले ज्यादातर मोटे नहीं होते, लेकिन भोजन के बड़े शौकीन होते हैं और भोजन के शौकीन होने की वजह से अक्सर इनका पेट थोड़ा सा निकल जाता है। बाकी शरीर दुबला रहता है, लेकिन पेट हल्का सा शरीर से बाहर निकला रहता है, पेट थोड़ा सा बाहर आ जाता है अगर मिथुन, तुला और कुंभ राशि है तो। जल तत्व की जो राशियाँ हैं, कर्क, वृश्चिक और मीन, इनके अंदर मोटापे की प्रवृत्ति होती है। कर्क, वृश्चिक, मीन वाले जल्दी मोटे होते हैं और अगर ये जरा सी लापरवाही करें तो इनका मोटापा तुरंत बढ़ने लगता है। कर्क वृश्चिक मीन वाले बहुत जल्दी गोल मटोल हो जाते हैं, बहुत जल्दी इनका मोटापा बढ़ जाता है। इसलिए कर्क वृश्चिक और मीन वालों को सामान्यतः अपने मोटापे पर ध्यान दे। अब ये जानते हैं कि अगर आपकी कुंडली में मोटापे के लक्षण हों या आपके मोटा होने की संभावना हो तो कौन से उपाय करें जिससे मोटापे से बच सकें, या अगर थोड़ा बहुत मोटापा बढ़ने लगा है तो शुरू से कौन से उपाय किए जाएं कि मोटापा ना बढ़ पाए। इस बात का बहुत ध्यान रखना होगा ताकि आप मोटे ना हों, क्योंकि जैसा पहले भी कहा कि मोटापा बहुत सारी बीमारियों की वजह है। देखिए, नियमित रूप से सूर्य भगवान को जल में रोली मिला करके जल अर्पित करें। एक लोटा जल ले लें, उसमें जरा सी रोली मिलाएं और ये रोली मिला करके नित्य प्रातः सूर्य भगवान को जल चढ़ाएं। दूसरा, पद्मासन में बैठने का अभ्यास करें, यानी एक पैर की एड़ी को एक जांघ पर और दूसरे पैर की एड़ी को दूसरी जांघ पर ऐसे करके पद्मासन में बैठा जाता है। तो पद्मासन में सुबह शाम बैठने का अभ्यास करें। अगर आपका मोटापा तेजी से बढ़ रहा है तो पीला पुखराज धारण ना करें। कभी-कभी ऐसा देखा गया है कि पीला पुखराज पहनने से भी मोटापा तेजी से बढ़ना शुरू हो जाता है। पेट पर नाभि के ऊपर एक लाल रेशम का धागा बांध लीजिए किसी भी दिन सुबह के समय, और हर महीने में इस धागे को बदलते रहिए। एक नियम बना लीजिए कि सूर्यास्त के बाद भारी खाना नहीं खाएंगे, यानी सूरज डूबने के पहले जितना भी खाना है खा लीजिए। सूर्यास्त के बाद या तो सूप पी लीजिए या तो फल खा लीजिए, सलाद खा लीजिए। सूर्यास्त के बाद भारी खाना मत खाइए। और सुबह के समय अपने नाश्ते में पपीते का सेवन जरूर करिए। ऐसा करने से आपका पाचन तंत्र ठीक रहेगा और बहुत हद तक आप मोटापे की शिकार नहीं होंगे। तो जैसा मैंने पहले भी कहा कि मोटापा हजार बीमारियों का घर है, इसलिए बहुत कोशिश करनी चाहिए कि अगर कुंडली में मोटापे के लक्षण हैं या जीवन में मोटापे के लक्षण हैं तो उसे दूर करने का प्रयास किया जाए।